नमस्कार, स्वागत है आपका khaas mulakat में। और आज हमारे साथ मौजूद हैं harshvardhan Neotia जी, जो कि प्रेजेंट चेयरमैन फिक्की के और साथ ही चेयरमैन हैं Ambuja Neotia ग्रुप के, जिनके जिस जिनको की किसी परिचय की ज़रूरत नहीं है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है khaas mulakat में। नमस्कार। अ, सर, सबसे पहले हमारे दर्शकों को अपने बारे में कुछ बताएं, अपनी ज़िंदगी, निजी ज़िंदगी के बारे में, अपनी स्कूलिंग और उसके बाद आपने किस तरह से ज़िंदगी में किन चुनौतियों को आपके सामने आई और उन पर आपने किस तरह से उन्हें फेस करके आप आज यहाँ इस मुकाम पर हैं।
<laughs> ये तो बहुत लंबा प्रश्न है, लेकिन बहुत संक्षेप में यदि कहूँ तो आ, हम हमारे परिवार राजस्थान से है, हम लोग रामगढ़ से हैं और वहाँ से हम लोग कलकत्ता करीब 125 वर्ष पहले हमारी परिवार वहाँ से शिफ्ट किए और तब से हम लोग कलकत्ता में रहते हैं। तो अब मैं शायद फिफ्थ या सिक्स जनरेशन कैलकटन हूँ और मेरा स्कूलिंग और जो प्राथमिक ग्रेजुएशन वो वहीं पर हुआ, कलकत्ते में, लामार्टिनियर से पढ़ा हूँ, फिर सेंट जेवियर्स, और फिर बाद में मुझे हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में जाने का मौका मिला। वो मैंने एग्जीक्यूटिव एजुकेशन करने में गया था वहाँ पर। आ, कारोबार में हम लोग अभी अधिकतर रियल एस्टेट डेवलपमेंट, हॉस्पिटैलिटी और हेल्थ केयर सेक्टर्स में हैं, पर हम लोग की हमारी परिवार हमारे परिवार ने सबसे बड़ा जो उद्योग किया वो सीमेंट कारखाने का था। आ, उसमें मुझे भी दस साल काम करने का सौभाग्य मिला और मैं ईस्टर्न इंडिया का हेड था उस समय। पर 2006 में परिवार ने तय किया कि अब ये आ, उसको डाइवेस्ट किया जाए, तो हम लोग ने होलसिम को डाइवेस्ट किया और तब से मैं ज़्यादातर रियल एस्टेट और हाउसिंग और हॉस्पिटैलिटी और हेल्थ केयर सेक्टर्स में इन्वॉल्व हूँ।
सर, सोशल हाउसिंग क्या है? सोशल हाउसिंग के बारे में कुछ बताइए।
सोशल हाउसिंग तो सिर्फ एक नाम है। बेसिकली ये है कि हम लोग अधिकतर जब real estate development private sector में बात करते हैं तो हम लोग हाई इनकम हाउसिंग की बात करते हैं, क्योंकि जो लो इनकम और मिडिल इनकम हाउसिंग है उसको सब्सिडाइज करना पड़ता है, क्योंकि जो कमर्शियल रेट्स पर उनको बेचना शायद मुश्किल हो। तो बहुत साल पहले, करीब हो गए बीस साल अब, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने एक प्रयास किया था कि जॉइंट सेक्टर के माध्यम से वो लोग सोशल हाउसिंग को प्रमोट करेंगे, जिसमें जो भी उद्योगपति के साथ वो लोग जॉइंट वेंचर किए, उनका एक शर्त ये था कि पचास प्रतिशत, फिफ्टी परसेंट जो हाउसिंग आप डेवलप करेंगे वो लो और मिडिल इनकम के लिए करेंगे और उसको सरकार के निर्धारित रेट पर बेचना होगा। एक ट्रांसपेरेंट प्रोसेस होगा, उसमें जो लोग एक पर्टिकुलर इनकम से कम हैं उसी के लिए आप दे सकते हैं और वो लॉटरी के माध्यम से अलॉट होगा। तो वो प्रयास एक इंटरेस्टिंग मेरे लिए भी एक्सपीरियंस था और उससे बड़ी सेटिस्फैक्शन मिलती है, क्योंकि जो लोग इस तरह के घर जिनको मिलता है और लॉटरी से विशेषकर सौ में से दो जन या तीन जन को मिलता है, तो लोग बहुत खुश भी होते हैं और बहुत कम दाम में उनको मिलता है। तो जब उनको हम लोग हैंडओवर करते हैं फ्लैट्स, तो उनके परिवार के सब सदस्यों में जो खुशी है, आनंद है, वो बड़ा मज़ेदार होता है।
सर, अभी हाल ही में रियल एस्टेट बिल पास हुआ, तो उसके बारे में आपका क्या कहना है? रियल एस्टेट बिल किस तरह से आपको फ़ायदेमंद रहा या क्या आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, जब भी कोई नया रेगुलेशन आता है तो कुछ उथल-पुथल होता है। मैं ये मानता हूँ कि जो रियल एस्टेट बिल है वो ब्रॉडली सही बिल है, उसके रूल्स रेगुलेशंस अभी आने बाकी हैं और हर स्टेट में इम्प्लीमेंट होना बाकी है, तो उसमें कोई कमी त्रुटि हो तो उसको हम लोग को देखना होगा। लेकिन ब्रॉडली इस बिल से जो कुछ कमियां थी इस सेक्टर में या कुछ असुविधाएं हो रही थी कंज्यूमर्स को, आ, उसको रेगुलेट करने का एक प्रयास है। और जैसे भी कोई भी चीज़ में आ, बहुत सारे लोग घुस जाते हैं बिना उसका एक्सपीरियंस के, बिना जानकारी के, तो उससे खुद को भी उनको नुकसान होता है और कंज्यूमर्स को भी नुकसान होता है, क्योंकि आ, हो सकता है सबके इंटेंशंस ख़राब नहीं हो, पर इनएक्सपीरियंस भी तो एक एक्सपेंसिव प्रोसेस है। तो इस रियल एस्टेट रेगुलेटरी बिल के तहत जो इनएक्सपीरियंस लोग हैं वो सोचेंगे दो तीन बार, और यदि उसमें वेंचर करना चाहेंगे तो वैसा ऑर्गेनाइजेशन भी उन्हें तैयार करना पड़ेगा कि सब नियम कानून का पालन करके हम उस उद्योग में हासिल हों।
सर, आज जीएसटी बिल एक बहुत बड़ा मुद्दा है और शायद आज इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण कुछ होने वाला है। आपका जीएसटी पर क्या प्रतिक्रिया है?
मैं ये मानता हूँ कि सबसे महत्वपूर्ण टैक्स रिफॉर्म है ये हमारे देश में। हमारे देश के इस पूरे देश को एक मार्केट के तहत उसको आ, क्या बोलते हैं, यूनिफाई करता है और इससे लीकेजेस अवॉइडेंस पर डिसइंसेंटिव है, तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ती है, कंप्लायंस बढ़ती है।
तो मैं मानता हूँ कि इससे बहुत तरफ से फ़ायदे हैं। ये ज़रूर है कि कोई भी नया सिस्टम लागू करने में कुछ टीदिंग ट्रबल हो सकते हैं, तो वो साल दो साल कुछ असुविधाएं होंगी कुछ लोगों को, लेकिन जो इसके फ़ायदे हैं वो कहीं ज़्यादा हैं जो तकलीफ़ें हैं उससे।
तो आप मानते हैं कि जीएसटी बिल पास होना चाहिए और उससे हमारे देश को काफ़ी फ़ायदा होगा?
जी।
सर, एक और आ, बहुत बड़ा आपके बारे में सब लोग जो कि जानते हैं कि आपको देश का सर्वोच्च सम्मान दिया गया पद्मश्री 1999 में। सर, उस अनुभूति के बारे में हमें बताएं।
बहुत साल पुरानी बात है, करीब सोलह सत्रह साल हो गए।
सत्रह सत्रह साल पुरानी।
हाँ। तो आ, मैं काफ़ी युवा था उस समय और मुझे जब जानकारी हुई इसके बारे में तो ऑब्वियसली मैं बहुत एक्साइटेड था, बहुत खुश था। और ये भी समझ में आया कि इस सम्मान के साथ एक नई ज़िम्मेदारी भी आई है सर पर, क्योंकि इस तरह का सम्मान राष्ट्रीय लेवल पर जब मिलता है तो कुछ न कुछ आप पर ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। कोशिश कर रहा हूँ वही नई ज़िम्मेदारी को पालन करने की। और
तो अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद फिर से लौटेंगे, देखते रहिए A to Z news. Metro cities के मुकाबले में कोलकाता की जो डेवलपमेंट है, क्योंकि आप कोलकाता से हैं, तो उस बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे कि क्या वो उसी स्तर पे है जिस स्तर पे मुंबई, दिल्ली और बैंगलोर और उस उसी स्तर पे उसकी हुई, या वो कहीं पिछड़ गया और उसमें उसमें उद्योगपति और वहाँ की सरकार मिलकर कोलकाता की डेवलपमेंट के लिए कुछ और कर सकती है?
ऑफ कोर्स सबसे पहले तो और कर सकती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन मैं मानता हूँ कि विशेषकर पिछले पाँच छः वर्षों में काफ़ी काम हुआ है। ये भी मानता हूँ कि जिस ढंग से दिल्ली, बम्बई या बेंगलोर का आपने जिक्र किया, जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है वो इकोनॉमिक प्रोग्रेस कलकत्ते में उतना नहीं हुआ, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि हम लोग ने दूसरे स्तर पर प्रोग्रेस नहीं किया। तो यदि आप आर्ट्स बोलें या लिटरेचर बोलें या मूवी इंडस्ट्री की बात करें, क्रिएटिव फील्ड्स की बात करें, इंटेलेक्चुअल फील्ड्स की बात करें, तो कलकत्ते में जो कैपेबिलिटीज़ जनरेट हुई हैं इस समय वो कोई भी दूसरे शहर की तुलना में कम नहीं है।
हाँ, जहाँ तक बिजनेस का सवाल है वो ज़रूर थोड़ा कमज़ोर रहा है। क्यों?
सर, किसी समय में कोलकाता एक बहुत बड़ा बिजनेस सेंटर था माना हुआ, और आज उसकी गिनती उस लेवल पर नहीं है। इसके लिए क्या क्या कारण है, किन चीज़ों को आप जिम्मेदार समझते हैं?
अब देखिए, ये बहुत विस्तार और लंबा क्वेश्चन है। इसका सबसे बड़ा बुनियाद सबसे पहले बंगाल का विभाजन था, वो ब्रिटिश इंडिया के समय था जब ईस्ट और वेस्ट बंगाल किया गया। उसके बाद देश का विभाजन हुआ, उसके बाद कलकत्ते को, उसके पहले ही कलकत्ते कलकत्ता जो ब्रिटिश राज का कैपिटल था वो कैपिटल नहीं रहा और दिल्ली शिफ्ट हुआ। तो काफ़ी सारे हिस्टोरिक इंसिडेंट्स हैं जि, जिसके ऊपर एक प्रभाव है।
जो कि इसके
फिर ये बात भी सही है कि सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइज्ड होने के नाते वहाँ पर एक लेबर मूवमेंट पर काफ़ी ज़ोरों से काम हुआ और जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एक ढंग का अपने देश में आ रहा था तो कुछ ऐसा लेबर को फीलिंग हुआ कि हम लोग एक्सप्लॉइट किए जा रहे हैं, तो वो घेराव वगैरह के कल्चर वहाँ से चालू हुआ। उस चक्कर में उद्योगपति भी वहाँ से दूसरे जगह चले गए। तो पर आज के दिन वो स्थिति नहीं है वैसी।
नहीं है,
आज के दिन वहाँ पर शांतिपूर्ण अवस्था है। आप उद्योग करें तो आप इंटेलिजेंट वर्कफोर्स आपको मिलता है। बंद तो लास्ट पाँच वर्षों में हुआ ही नहीं है और वर्क वर्क डेज लॉस्ट भी प्राय ज़ीरो के लेवल पर है। तो मैं मानता हूँ कि काफ़ी चीज़ पॉजिटिव दिशा में वहाँ से उभर कर आ रही है। और जहाँ तक मेट्रो कनेक्टिविटी का भी सवाल है, 186 kilometres of metro connectivity is under construction. दो एक साल में सब ख़त्म हो जाएगा, मुझे ऐसा अनुमान है। तो वो Calcutta will be the second most densely connected metro city in India after Delhi. तो ये सब काफ़ी चीज़ें हो रही हैं।
हो रही हैं।
जी।
सर, मोदी जी के आम चुनाव जीतने के बाद जो देश में मोदी लहर नाम का वो जादू जो था, उसके बाद हुए राज्यों में जो असेंबली चुनाव के नतीजे आए, जिनमें कि भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा सक्सेस हासिल नहीं कर पाई, तो उसमें आप क्या ये मानते हैं कि अभी बीजेपी उतनी लोकप्रिय नहीं है, और क्या हम हमारे देश के पास और क्या विकल्प है? अगर मोदी जी नहीं तो कौन?
मैं नहीं मानता कि जो राज्यों में इलेक्शन होता है वो केंद्र सरकार के ऊपर उसका एक निर्णय लोग करते हैं कि केंद्र सरकार का परफॉर्मेंस कैसा रहा। वो लोकल सब्जेक्ट, स्टेट सब्जेक्ट्स और स्टेट के गवर्नेंस के बारे में ज़्यादा वो डिसीजंस होते हैं। अभी भी मैं मानता हूँ कि जो केंद्र सरकार में काम हो रहा है, जो ट्रांसपेरेंसी बोलिए, जो आंतर्जातिक स्तर पर हमारे देश का नाम ऊंचा उठ रहा है, जो विभिन्न विभाग में इंफ्रास्ट्रक्चर पर इन्वेस्टमेंट हो रहा है, मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आप देखें तो नियंत्रण में है। इतना उथल पुथल पूरे माने पूरे वर्ल्ड में हो रहा है, उसके बावजूद भी अपनी इकोनॉमी साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा लेवल पर, हो सकता है कि हम लोग चाहते हैं कि इससे ज़्यादा हो, लेकिन फिर भी आंतर्जातिक स्तर पर यदि इसको कंपेयर किया जाए तो इसको कोई ख़राब नहीं बोला जाएगा।
ज़्यादा हो,
तो ये सब यदि हम देखते हैं तो मैं मानता हूँ कि सरकार की भूमिका बड़ी पॉजिटिव रही है, देश के हित में रही है। और जहाँ तक पॉलिटिकल एक निर्वाचन के समय गर्मा गर्मी भी होती है, लोगों के अलग अलग ढंग के सोच विचार भी होते हैं, लोकल इश्यूज भी आते हैं, और ये तो एक डेमोक्रेसी का एक एक नियम ही कहिए कि लोग कभी किसी को पसंद करते हैं, किसी को और किसी को पसंद करते हैं। तो मैं उसमें अभी तक ये नहीं मानता हूँ कि ये अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ के अगेंस्ट अभी तक कोई वोट है।
सर, यूपी के चुनाव के बारे में आपका क्या विचार है? शीला दीक्षित जी को जो कि कांग्रेस सामने लाई है और वहाँ पर मायावती जी, अखिलेश जी, तो इन सब में आप किसको यूपी का सीएम का उम्मीदवार मानते हैं?
मेरा कोई पॉलिटिकल कमेंट नहीं है। पहले तो मैं वहाँ रहता नहीं हूँ, मैं वोटर भी नहीं हूँ, मैं वोटर <laughs> बंगाल का हूँ, इसलिए और मुझे उतनी जान, जानकारी भी नहीं है वहाँ पर ग्राउंड लेवल पर, तो मैं इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा।
Sir, as a voter, as a voter, as an Indian. सर, एक आखिरी सवाल आपसे, आ, हम सबको मालूम है कि आप हिंदी फिल्मों का बहुत शौक़ रखते हैं और आपने कभी ये भी कहा कि आप you would like to produce a film. Sir, what kind of film you would like to produce?
ये तो जब करूँगा तब बताऊँगा, अभी तक तो ऐसा कोई प्लान नहीं है। आ, मेरी बेटी अभी आ, फिल्म स्टडीज़ कर रही है, विदेश में पढ़ रही है, तो शायद मुझे सौभाग्य मिलेगा उसका ही फिल्म सबसे पहले प्रोड्यूस करने का। आ, पर बच, बच्चों का मन भी बदलता रहता है, तो वो ख़त्म कर कर आए, वो क्या करना चाहती है फिर तय करूँगा।
सर, आपका हमें समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you,
तो ये थी एक मुलाकात harshvardhan जी से। देखते रहिए khaas mulakat A to Z news. Thank you.
thank you.